दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। ये देखिए Arvind kejriwal का सिर्फ प्रोपोगंडा करना, पीसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, बीसी बातचीत करना, सिर्फ ट्वीट करना, बस इसी की कलाकारी, काम कुछ ना करना। यही इसी में महारत इनका पूरा परिवार है। इनकी पत्नी जी भी जो हैं सिर्फ बस इसी की माहिर है। अदालत के अंदर की कार्रवाई, हाई कोर्ट की कार्रवाई, कोर्ट की कार्रवाई, ये लोग ट्वीट कर देते हैं, बाहर कर देते हैं, वायरल कर देते हैं। ये पहली घटना नहीं है, तमाम घटनाएं ऐसी हुई हैं। अब देखिए Arvind kejriwal जी, ये इनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल जी, इन्होंने क्या किया कि एक रिकॉर्डिंग को, कोर्ट के अंदर की रिकॉर्डिंग को अट्ठाईस मार्च को अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स में, आपके अकाउंट्स से इन्होंने वायरल किया। दूसरा अक्षय नामक इनका एक स्वयं का अकाउंट व तमाम अपने जो टूल किट से उनसे इन्होंने भेजा कोर्ट के अंदर की। ताजुब ये देखिए, उसमें कोर्ट के पहले और कोर्ट के बाद में लोग गए भी नहीं थे। इस तरह की मतलब एक बहुत बड़ा इन्होंने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया। अब आपको बतला रहे हैं कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के के उन्नीस सौ इकहत्तर के तहत ये बहुत संगीन अपराध है, इसमें बहुत बड़ी सज़ा हो सकती है। दूसरी आपको बतला रहे हैं कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एक्ट दो हज़ार इक्कीस के हिसाब से भी बहुत बड़ा ये एक फ्रॉड है। इसके अलावा हाई कोर्ट ने, delhi हाई कोर्ट ने भी अपने एक लॉ बनाए हैं, उस पर भी खासतौर से वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए बैंड है, उस हिसाब से भी ये बहुत बड़ा फ्रॉड किया है। ये पहली घटना नहीं हुई है। मैं आपको बता रहा हूँ, कोरोना के दौरान पीएम ने मीटिंग बुलाई, पीएम ने, और पीएम इतना सक्रिय रहे मोदी जी हर एक उसमें, कोरोना के उसमें, ये डॉक्टर हर्षवर्धन वगैरह सब लोग। Arvind kejriwal जी ने क्या किया कि Arvind kejriwal जी उस मीटिंग में गए और जा करके उन्होंने रिकॉर्डिंग करके उसी वक्त वायरल कर दिया। तब आपको बता रहे हैं, इनको सभी लोगों ने धिक्कारा था Arvind kejriwal जी को, मगर मोदी जी ने इनको तब भी माफ़ कर दिया। इस तरह की हरकतें ये हमेशा केजरीवाल जी कहते रहे। इसी बात पे इनको काफ़ी जलील स्वामी अग्निवेश ने किया था।
अग्निवेश जी ने कहा था ये तुम क्या करते हो, तुमने मीटिंग के लिए बुलाया और तुम ये चुपचाप ये रिकॉर्डिंग करते हो, सब वीडियो बनाते हो। बहुत बुरी तरीके इनको हड़काया था स्वामी अग्निवेश जी ने। उसके बाद स्वामी अग्निवेश जी और उसके बाद आपको बता रहे हैं किरण बेदी जी, वी के सिंह जी और कुमार विश्वास जी वगैरह सब हट गए। कुमार विश्वास जी ने भी कहा था कि इन लोगों की आदत है, ख़ास तौर से ये अपने, इसीलिए इन्होंने विभव कुमार को अपॉइंट किया था। ये खुद कुमार विश्वास ने कहा था कि इनका काम ही यही था, ऑडियो वीडियो गलत ढंग से बनवा के उसमें छेड़छाड़ करके, यही ये फॉरेन से आजकल करा रहे हैं। यहाँ से स्पेशली स्वाति मालीवाल जिनको घर पे पीटा गया, जिसमें किंग पे ये लेडी, ये किंग पिन थे और ये किंग मास्टर थे, ये किंग मास्टर, ये दो लोग। स्वाति मालीवाल पे भी यही हुआ कि उनके बुरी तरीके से घर पे मारा गया, आप चुप रहीं, उस पे आज तक बयान नहीं दिया, आप भी चुप रहे, बोले अदालत में मामला है। अब अदालत में मामला है तो Arvind kejriwal बतला नहीं रहे अदालत में, और अदालत के अंदर का मामला ये वीडियो वायरल कर रही है ये मैडम, ये वीडियो वायरल। दूसरी बात, एक बड़ी पोस्ट से रिटायर्ड लेडी अगर इस तरह का करती है, सरकारी नौकरी में इनकम टैक्स में जो रही हो, अगर वो करती तो उसके ऊपर कार्रवाई ज़्यादा ज़्यादा उससे होनी चाहिए, क्योंकि इतनी महत्वपूर्ण पोस्ट में जिसको ये पढ़ाया जाता है कि कोर्ट के अंदर की आप वीडियो नहीं खींचेंगे, बोर्ड के कोर्ट के अंदर के आप उसको लीक नहीं करेंगे, और एक शपथ दिलाई जाती है ख़ास तौर से इनकी पोस्ट में कि सत्यनिष्ठा का, गोपनीयता का पालन करेंगे। सत्यनिष्ठा आपको बता दें, जब I A S I P S या सांसद वगैरह की एक ये होती गोपनीयता का पालन करेंगे, उसका लोग पालन करते हैं। तब इस लेडी ने, सुनीता केजरीवाल ने इतनी बड़ी हरकत की जो कि एक निंदनीय है। अब आपको बता रहे हैं कोर्ट में मामला गया है, वैभव कुमार जी ने दायर किया। अब आप इनका अंदाज़ा यहाँ से लगा सकते हैं कि अपने हस्बैंड की फ़ोटो और वहीं पे बैठना, मुख्यमंत्री जिसमें बैठते थे उसमें सुनीता केजरीवाल जी बैठते थे, बगल में डॉक्टर अंबेडकर जी और भगत सिंह जी, उनके पैरेलल ये अपने हस्बैंड को समझते थे और ख़ुद को समझते थे, और कोर्ट को भी कुछ नहीं समझते लोग। अभी आपको बताना है, ये पहला मामला नहीं, अभी तीन चार रोज पहले आपको बताना है, पिनाज मैडम जो पत्रकार हैं उनके इंटरव्यू में इन्होंने कहा था कि हाई कोर्ट गाली देता है, हाई कोर्ट के लिए, दिल्ली हाई कोर्ट के लिए कहा था गाली देता है। अब आप सुन ले, हाई कोर्ट के लिए बोला था। स्वाति मालीवाल कहते हैं मामला अदालत में, और ये अदालत के अंदर की सेक्रेसी लीक कर रही है। अब आप समझ ले कितना बड़ा फ्रॉड है कि ये लोग अपने आप को समझ के आ रहे हैं। के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal की पत्नी सुनीता केजरीवाल के खिलाफ अदालती सुनवाई की वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर पोस्ट करने के लिए प्राथमिकी दर्ज कराने की मांग को लेकर दिल्ली उच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका पी I L दायर की गई है। यह जनहित याचिका अधिवक्ता वैभव सिंह द्वारा दायर की गई है। उन्होंने कई सोशल मीडिया हैंडलों के नाम लिए हैं जिन्होंने दिल्ली आबकारी नीति से संबंधित मामले को राउज एवेन्यू अदालत में संबोधित करते हुए Arvind kejriwal का ऑडियो वीडियो पोस्ट किया। ताजुब ये देखिए, कोर्ट के अंदर कार्रवाई चल रही, इन्होंने कर दिया। ऐसे पीएम के साथ बैठक चल रही है और इन्होंने कर दिया कोरोना दौर। अब आपको बता रहे हैं सबसे बड़ा ये आप देखिए कितने जो इन्होंने बोला है वो भी आपको ना इसके पहले गए ना बाद में, जो बोला भी वो भी आप समझ लीजिए हाइपर बोल बोला, आप समझ लीजिए जो बोला इन्होंने, और जो बोला वो भी गलत, उसमें प्रधानमंत्री उन सबका मतलब इन्होंने शो किया कि बहुत अच्छा ये ये इस तरह की कॉन्स्पिरेसी करके सत्ता में। अब आप देखिए, सिंह ने घटना की विशेष जांच दल एस I T के जांच कराने की मांग की है। वैभव सिंह जी ने अपनी याचिका में सिंह ने तर्क दिया है कि अट्ठाईस मार्च को केजरीवाल द्वारा राउज एवेन्यू कोर्ट में संबोधित करने के बाद आम आदमी पार्टी और अन्य विपक्षी दलों से जुड़े कई सोशल मीडिया हैंडलों में अदालती कार्रवाई का वीडियो ऑडियो रिकॉर्डिंग बनाई और उन्हें सोशल मीडिया में वायरल किया। अब आपको बता दें ये इनका पहला मामला नहीं, इसके पहले भी राउज एवेन्यू कोर्ट के लिए इनका पूरी आप पार्टी और ये लोग बड़ा गलत सलत बोल चुके हैं। और ये जो जिस समय ये मामला चल रहा था उस समय राउज एवेन्यू कोर्ट में आ, मैडम बवेजा जी थी, जस्टिस बवेजा जी थी, उनकी कोर्ट में ये मामला चल रहा था। अब देखिए, वैभव सिंह के अनुसार सुनवाई समाप्त होने के तुरंत बाद कई सोशल मीडिया हैंडलों ने अदालती कार्रवाई का ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग कर पोस्ट करना, रिपोस्ट करना, फॉरवर्ड करना, साझा करना शुरू कर दिया। अब देखिए कितना बड़ा अनर्थ हो रहा है कि अंदर कोर्ट का कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है और उसका कायदे से नियम है, उसको एक पढ़ा लिखा व्यक्ति जो अपने को सबसे बड़ा पढ़ा लिखा, अनपढ़ राजा सबको कहता, सबको बगैर पढ़ा लिखा, वो व्यक्ति इतनी बड़ी ब्लंडर मिस्टेक कर रहा। नौ नौ सम्मन के बाद अदालत नहीं जाना है, कई मामलों में कोर्ट में गए नहीं, गुजरात में मानहानि का मुकदमा उस पर नहीं, कई उसमें। ऐसा व्यक्ति जो अपने आप को बहुत ऊंचा और बहुत टॉप लेवल पे समझ रहा है, वो केजरीवाल और सुनीता जी।
सुनीता केजरीवाल ने अक्षय नामक एक एक्स Twitter अकाउंट द्वारा अपलोड की गई एक ऑडियो रिकॉर्डिंग का रिपोस्ट किया। सिंह ने तर्क दिया कि दिल्ली उच्च न्यायालय के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग नियम दो हज़ार इक्कीस के तहत अदालती कार्रवाई की रिकॉर्डिंग प्रतिबंधित है और वीडियो और इन वीडियो का वायरल करना न्यायपालिका और न्यायाधीशों के छप को खराब करने का एक प्रयास है। सिंह ने कहा, इस ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग से संबंधित पोस्ट को money trail exposed by Kejriwal के साथ Twitter पर प्रसारित किया गया। जिन परिस्थितियों में ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग वायरल हुई है, उससे राजनीतिक दलों द्वारा और न्यायपालिका की छप खराब करने और इस देश के आम लोगों को गुमराह करने और आम जनता को यह दिखाने की गहरी साजिश की बू आ रही कि न्यायपालिका सरकार के इशारे पे केंद्र सरकार के दबाव में कार्य कर रही है। अब देखिए, इन्होंने बोला भी उसमें गलत बोला और गलत रिकॉर्डिंग दिखाई, पूरा पूरा इतने गंदे ढंग से ये सब मैनिपुलेट किया गया है और केजरीवाल और मैडम के द्वारा। अब देखिए, जिस समय वहाँ पर स्वाति मालीवाल जी का इनके बंगले में पिटाई हो रही थी, वहाँ पर भी इन्होंने यही किया, वायरल करने में खेल खेल ये किया कि वो सीन नहीं दिखाई जिसमें इनको मारते हुए पीटते हुए ये सब नहीं दिखाया, सिर्फ ये दिखाया कि जब वो पीट चुका था विभव कुमार, उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं तेरी नौकरी खा लूँगी। तो ये हर लेडी कहेगी कि आप उसको मारेंगे, इतने बदतमीजी से शर्ट खींचेंगे, अश्लीलता से मारेंगे, उसको पीटेंगे, उसके ऊपर लातों से आप समझ लें जूता पहन करके उसके पेट पीठ में आप लात धर देंगे, तो वो कहेगी हर लेडी। और ये कहने का अधिकार कि मैं नौकरी खा लूँगी, चूँकि वो एक बड़ी पोस्ट में थी और उस वीडियो को उन्हीं ने, मैडम ने और केजरीवाल जी ने नहीं लीक किया, जो मेन मेन दिया नहीं वीडियो, और जो दी भी है वो ब्लैंक वो दिया। अब आप समझ लिए इन्होंने कहा था उस समय, अब देखिए उस समय इन्होंने कहा था कि मैं तुझे जेल भिजवाऊंगी, बिल्कुल देखिए उन्होंने कहा हिटमैन मार के भाग जाता है केजरीवाल और केजरीवाल फैमिली को। आपको बताना है जब से इन्होंने पीटा है, कहना नहीं कही चाहिए किसी महिला का अगर अपमान करेंगे, द्वापर में द्रौपदी का हुआ क्या पोजीशन हुई, दुशासन वगैरह कौरव वगैरह सब यही हुआ। रावण ने किया तो पूरी लंका जल के रा, रा, राख हुई, रावण की सेना मारी गई। इसके बाद आपको तरह कलयुग में हुआ। और स्वाति ने उस समय इन लोगों को श्राप दिया, स्वाति ने जो श्राप दिया है उसका असर दिख रहा है, उसका असर दिख रहा है, उसका असर ऐसे दिख रहा है कि विभव कुमार जेल चले गए, विभव कुमार जेल चले गए। केजरीवाल जी जो सात दिन का वो बहाना बना करके छुट्टी लेना चाहते थे वो भी गलत प्रमाणित हो गया, उस पर भी उनको सात दिन की पैरोल नहीं मिली। आतिशी जी जो बड़े उससे कह रहे थे नौ तारीख को समर्पण करेंगे, वो भी उनकी बात भी गलत निकली। आतिशी जी को भी उनतीस उनतीस जून को कोर्ट जाना होगा। जब वहाँ वहाँ से आवाज़ आएगी, पुकार होगी, आतिशी मार्लेना जी कोर्ट में हाजिर हों। तो आप देखिए कि एक लेडी का अपमान कितना बड़ा। अब सुनीता जी का भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट और ये वीडियो वायरल करना हाई कोर्ट का स्पेशल नियम है। इसमें आपको बताना है सुनीता केजरीवाल जी को भी बहुत तकलीफ होगी, इसमें सजा होगी और सजा ऐसी वैसी नहीं, इसमें तकलीफ। और आपको बतलाना है जो शीश महल की जब जांच होगी उसमें मैडम ने सुनीता केजरीवाल जो किंग मास्टर हैं, वो तो वो तो किंग पिन थे, ये किंग मास्टर हैं, और सुनीता केजरीवाल जी ने वियतनाम के पत्थर मंगाए थे। जो भी यहाँ पर शीश महल में जो भी घपले हुए हैं उसमें सुनीता केजरीवाल बराबर की हकदार हैं, जो मुख्यमंत्री का खौफ देख रही हैं। आपको बता दें ये जो वीडियो था नौ साढ़े नौ मिनट का था, इसमें एस I T जांच होगी और जो पी I L दायर दायर हुआ है जनहित याचिका, इस पे आपको बताना है जनहित याचिका पर ये निश्चित तौर पे सुनीता केजरीवाल को सजा होगी। दो तो ये मेन धाराएं होंगी, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट और वीडियो को करना। इसके अलावा और भी कई धाराएं होंगी जिस पे इनको निश्चित तौर पे सजा होगी। और आपको बताना है एस I T इसमें गठित होगी, एस I T की वजह से और एफ I R के अभी कोर्ट आदेश करेगी, इनकी एफ I R लगेगी, एफ I R में आयो बनाया जाएगा और निश्चित तौर पे इन पे चार्जशीट होगी। इनके गुनाहों का जो है वो आप समझ लीजिए ब्यौरा देखने को मिलेगा और चार्जशीट में ये चार्ज सीटेड होंगी। अब आपको बताना है इनके यहाँ सभी लोग चार्ज सीटेड हो रहे हैं और उसकी वजह अपने गुनाहों की वजह कितना बड़ा इन्होंने अदालत की अवमानना की। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।